नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आमिर है और wifistudy 2.0 पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, जो कि Unacademy का ही एक पार्ट है। आ जाइए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे क्वेश्चंस के बारे में जो क्वेश्चंस आपको सबसे ज्यादा एग्जाम में परेशान करते हैं, डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं और आपको बहुत समस्याएं होती है। और ये वो क्वेश्चंस हैं जो पूरी तरीके से आपके काबू में नहीं आते। तो चलिए आज उन्हीं क्वेश्चंस को हम लोग लेकर चलेंगे और कुछ ना कुछ बेटर चीज उनसे हम लोग सीखेंगे। तो अगर ऐसे कोई भी क्वेश्चन आपके पास में आ जाए तो आपको क्या स्ट्रेटेजी उस पर रखनी है उसके बारे में भी हम आज चर्चा करना चाहेंगे आपके पास में। तो बेसिकली सभी लोग आ जाइए, साथ में जुड़ जाइए, ज्यादा से ज्यादा अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए दोस्तों। और यहां पर हम बहुत सारी बातें आज आप लोगों से करने वाले हैं, तो जल्दी से जल्दी आ जाइए और शेयर कर दीजिए। आ जाइए दोस्तों और शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा। हेलो हेलो वशिष्ठ जी, क्या हाल चाल है आपके? बहुत बहुत स्वागत आपका आज के जो सेशन को, बहुत बहुत स्वागत। आज के सेशन को हमें बहुत ज्यादा इनोवेटिव बनाना है, क्योंकि बेसिकली ये वो क्वेश्चंस हैं जो बहुत जगह पर अटके हैं और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये। तो आप सभी जल्दी से जल्दी आ जाइए, यहां पर हमसे बहुत सारी बातें आप लोगों से हमें करनी है। जल्दी जल्दी आ जाइए और जितने भी दोस्त हमारे साथ में हैं सभी के सभी जल्दी से जल्दी सेशन को लाइक भी कर दीजिए। बिल्कुल आ जाइए। तो दोस्तों Unacademy पे हमारा कोर्स है, अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आपको जुड़ने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट काम है Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। जब आप ऐप डाउनलोड कर लेंगे तो ऐसी स्थिति के अंदर आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करेंगे अपना कोई भी एक, hello Harilal, Himachal connection, hello hello how are you. यहां से आप ssc सेक्शन के अंदर या आप जो भी सेक्शन चूज करना चाहते हैं चूज करेंगे, प्लस कोर्स के सब्सक्रिप्शन पे जाएंगे और जब आप सब्सक्रिप्शन में जाएंगे तो आपके पास में एक लिस्ट नजर आएगी। उन लिस्ट में जाकर आप मेरा कोड AMIRYT जब अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने की वजह से आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट यहां पर मिल जाएगा। आपके कुछ पॉइंट्स होंगे, गोल्डन कॉइन्स होंगे, ये आपके क्रेडिट्स होंगे, इनको रिडीम करने पर आपको और ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा दोस्तों। इसके बाद आप किसी भी पेमेंट मेथड के जरिए आसानी से जो है चीजें कर लेंगे। अनुज कुमार आनंद, पीरियडिक टेबल का क्या करें? पीरियडिक टेबल बिल्कुल आपके समझ में आ जाएगी, फिक्र मत कीजिए। पीरियडिक टेबल के ऊपर भी हमारा सेशन जो है वो काम करेगा और वो आपको मिलेगा wifistudy SSC exam channel पर शाम को 6 बजे। आप वहां आइए, वहां केमिस्ट्री वीक चल रहा है, पीरियडिक टेबल के बारे में हम वहां पर बात जरूर करेंगे दोस्त, है ना। तो आज तो हम वो बात करने वाले हैं कि कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन से हैं। एक्चुअल में वहां केमिस्ट्री वीक चल रहा है, क्लासेस बिल्कुल फ्री है, तो आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं दोस्त, ठीक है। हेलो ऑल ऑफ you, Very good evening all of you. तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सेशन है डिफिकल्ट सेशन है, most asked difficult question in various exams. आपको बहुत तंग किए हुए हैं ये, इनको आज हम तंग करेंगे, ठीक है। हेलो हरमदीप सिंह, <clears throat> पिंकी, हरीलाल, Meena ji, Sitaram ji, very good evening all of you. चलिए तो जल्दी से जल्दी शेयर का आंकड़ा बढ़ा दीजिए और सभी लोगों को बुला लीजिए। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में से वो कौन सा यूरेनियम समस्थानिक है जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र बिजली उत्पादन के इस्तेमाल में किया जाता है? Which of the following uranium isotopic nuclear power plant is used in power generation? Uranium 234, 233, 235 या 239? आपके हिसाब से क्या जवाब होगा? जल्दी से जल्दी अपना जवाब दर्ज करवाइए। और मेरे पास में दोस्तों के मैसेज नहीं आ रहे हैं, क्या बात है भाई, जल्दी से जल्दी आ जाइए। Very good Jyotishna, hello Rajveer Singh ji, very good evening. Pinky Saini ji hello, hello Amresh, how are you, कैसे हो? Reena Yadav ji, Jitendra ji, very good, answer देते रहिए ज्यादा से ज्यादा। Very good evening all of you. बिल्कुल या बिल्कुल ज्योतिष्ना पाराशर, बिल्कुल बिल्कुल बीपीएससी के लिए है, डोंट वरी। तो एक्चुअल में यहां पर जो आंसर होगा वो होगा यूरेनियम 235। तो एक्चुअल में देखा जाए तो ये यूरेनियम का वो वेरिएंट होता है जिसको हम परमाणु ऊर्जा संयंत्र बिजली उत्पादन में काम में लिया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। आपने ओटो होन का नाम सुना है ना? ओटो होन ने अणुबम की खोज किस सिद्धांत पर की थी? ओटो होन डिस्कवर अणुबम, अणुबम का मतलब एटम बॉम्ब है ना। एटम बॉम्ब का जो बेस प्रिंसिपल है वो क्या है? न्यूक्लियर फिजन है, यूरेनियम फिजन है, अल्फा रेडिएशन है या गामा रेडिएशन है? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? बिल्कुल मनीषा कुमारी यादव, बिल्कुल आपके हर एग्जाम्स के अंदर ये काम में आएगा, डोंट वरी, हर एग्जाम में आपको ये काम में आएगा। हमारे जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सारे क्वेश्चंस आपके सभी पीएससी, ssc, रेलवेज, इसके अलावा आपके जितने भी स्टेट एग्जाम है उन सभी एग्जाम्स के अंदर काम में आएगा डेफिनेटली। जय माता दी जितेंद्र, बिल्कुल बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर दे दीजिए दोस्तों।
हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए दोस्तों। चलिए, बहुत बढ़िया, एग्जैक्टली सही आंसर है और आंसर है नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया। तो जितने भी एटम बम बने थे वो किसकी वजह से बने थे? नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया की वजह से बने थे। बिल्कुल सही जवाब दोस्तों आप सभी के द्वारा, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है और आंसर है न्यूक्लियर फिजन। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ऐसे परमाणुओं को जिनमें प्रोटॉन की संख्या समान होती है परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है, क्या कहलाते हैं? आइसोबार समदाबिक कहलाते हैं, आइसोटोप समस्थानिक कहलाते हैं, आइसोमोर समयवी कहलाते हैं या आइसोटोन समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। आपके हिसाब से दोस्तों क्या जवाब सही होना चाहिए? Atom that have the same number of proton but the different number of neutron, it's said. जल्दी अपना आंसर दर्ज कीजिए दोस्तों, जल्दी अपना आंसर दर्ज कीजिए दोस्तों। आपके हिसाब से क्या जवाब सही होना चाहिए, क्या होंगे दोस्तों? सभी दोस्तों से बस छोटी सी appeal, please like the session. जल्दी जल्दी जवाब देकर बताते रहिए दोस्तों, आपके हिसाब से जवाब क्या होगा। जवाब का सिलसिला रुकना नहीं चाहिए। बिल्कुल जितेंद्र चौहान, आपकी ntpc मेरे भरोसे, और I believe that कि जितने हम क्वेश्चंस कर रहे हैं आपको सारे क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में मिलेंगे। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, समस्थानिक बिल्कुल सही जवाब है। तो समस्थानिक कौन होते हैं? ऐसे परमाणु होते हैं जिनमें प्रोटॉन की संख्या समान होती है और न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में हमने एक ईंधन का यूज किया था, वो ईंधन कौन सा है? थोरियम है, यूरेनियम है, प्लूटोनियम है या टंगस्टन है? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। बिल्कुल ज्योतिष्णा पराशर, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। कलपक्कम एक जगह है, वहां पर रिएक्टर में हमने किस ईंधन का प्रयोग किया था, जल्दी बताइए। बिल्कुल राजवीर जी, एकदम सही जवाब आपके द्वारा। कलपक्कम में तमिलनाडु में स्थित है और वहां पर हमारा ये न्यूक्लियर पावर प्लांट यहां पर लगा हुआ है दोस्तों।
मैंने कहा था थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चंस हैं, ये आपके बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं दोस्तों, जितने भी स्टैंडर्ड क्वेश्चंस हैं। अनुज कुमार आनंद, तो आंसर देकर बताइए ना कौन सा आंसर सही होगा डियर। गलत जवाब है आपका। सर एमपी पुलिस के लिए प्रश्न उचित रहेंगे, बिल्कुल सचिन जी, एमपी के लिए बिल्कुल क्वेश्चन उचित रहेंगे। Naresh Bairwa ji very good night, good night मेरे दोस्त। हेलो मुदित जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। चलिए दोस्तों इसका आंसर मैं बता देता हूं। जो कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर टेस्ट है ना, यहां पर प्लूटोनियम को ईंधन के रूप में प्रयुक्त किया गया था। ठीक है दोस्तों, यूरेनियम नहीं था, प्लूटोनियम था। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग ईंधन में, नाभिकीय रिएक्टर ईंधन में यूरेनियम का यूज करते हैं, लेकिन दोस्तों कलपक्कम में प्लूटोनियम का यूज किया गया था, तो इसको आप बिल्कुल याद रखिएगा। बिल्कुल रेणु कुमारी जी एग्जैक्टली सही आंसर। आकांक्षा वर्मा बी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन वहां पर एक प्रयुक्त ईंधन के रूप में बात की गई। ऐसा नहीं है कि आप यूरेनियम से फास्ट ब्रीडर टेस्ट नहीं करवा सकते, लेकिन वहां पर प्रयोग होने वाला जो ईंधन था वो प्लूटोनियम था। बस इतना सा एक आंसर होगा। चलिए अगले जवाब की ओर बढ़ते हैं। तो कलपक्कम फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के विषय में आपके हिसाब से कौन सा कथन सत्य है? इसमें केवल प्राकृतिक यूरेनियम ईंधन का उपयोग किया गया था, इसमें प्लूटोनियम कार्बाइड व प्राकृतिक यूरेनियम कार्बाइड के ईंधन मिश्रण के रूप में यूज में लिया था, या इनमें 2000 मेगावाट से अधिक परमाणु विद्युत उत्पन्न की जाएगी। आपके हिसाब से कौन सा कथन सत्य है, जल्दी बताइए दोस्तों। बिल्कुल रोहित आकर जी, राजस्थान पुलिस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चंस, उन्हीं को देखकर ध्यान में रखकर मैंने ये क्वेश्चंस बनाए हैं। वेरी गुड दोस्तों, प्लीज जल्दी से जल्दी हमारे सेशन को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। Very good.
चलिए मैं बताता हूं आंसर। देखिए अभी हमने कलपक्कम फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के बारे में पढ़ा, पहला वाला तो बिल्कुल गलत है क्योंकि वहां पर प्राकृतिक यूरेनियम ईंधन का प्रयोग नहीं किया गया था, प्लूटोनियम कार्बाइड का प्रयोग किया गया था, यह बिल्कुल सही है। इसके अलावा 2000 मेगावाट से अधिक ऊर्जा उत्पन्न की जाएगी, विद्युत उत्पन्न की जाएगी, यह भी एग्जैक्टली सही है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो सेकंड और थर्ड दोनों ही सही होंगे और ये ऑप्शन क्या होगा, सी होगा। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से बिल्कुल सही जवाब आंसर होगा यहां पर सी। एग्जैक्टली आप लोगों ने आंसर यहां पर सही दिया है दोस्तों, बिल्कुल सही जवाब वशिष्ठ साहब। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगर आपसे पूछा जाए तो हीलियम के नाभिक में क्या होता है? एक प्रोटॉन होता है सिर्फ, दो प्रोटॉन होते हैं, केवल एक प्रोटॉन होता है, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं, या एक प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होगा आपके हिसाब से? बिल्कुल अमरेश, आज थ्योरी क्लास हुआ था डियर 9 बजे। आपके हिसाब से हीलियम के नाभिक में क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। हीलियम के नाभिक में क्या होगा, जल्दी बताइए दोस्तों। क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों, और जवाब है दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन, क्योंकि हीलियम क्या है, एक नोबल गैस है। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब दोस्तों आप सभी के द्वारा। ठीक है, अब मैं आपको इसकी ट्रिक जो है वो याद करवा देता हूं। अगर आप नोबल गैस की ट्रिक याद करना चाहते हैं तो नोबल गैस की ट्रिक है, हे नेता करोड़पति जीवित रहे। ठीक है, helium, neon, krypton, argon, xenon और रेडॉन। ठीक है, इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, ये क्या है, ये आपकी एक ट्रिक हो गई। ठीक है, तो जब आपको याद करनी होगी नोबल गैस तो आप याद करेंगे हे नेता करोड़पति और जीवित रहे। ठीक है, तो है से हो गया helium, neon, krypton, argon, xenon और रेडॉन। ठीक है बच्चों, याद रखना, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब। चलिए अच्छा, एक छोटी सी ट्रिक हम लोग यहां पर खेलते हैं आपकी कंपटीशन लेवल को बढ़ाने के लिए। ठीक है, जो आंसर सबसे पहले सही देगा उसका आंसर मैं स्क्रीन पर लिखूंगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नाभिकीय ऊर्जा की दृष्टि से निम्न धातुओं में से भारत में कौन सी धातु सबसे ज्यादा पाई जाती है? Which of the following metal is found is abundance in the in India in term of the nuclear energy? Thorium, uranium, cadmium या बर्लियम? जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा।
मनोज बैरवाल, बिल्कुल अगर आप इन क्वेश्चंस को करते हैं तो डेफिनेटली आपके आंसर, आपका जो मामला है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। शुभम कुमार डियर, हीलियम के बारे में अगर बात की जाए तो नोबल गैस है, तो सी आंसर यहां पर सही है। Thank you so much Naresh. Hello Amit Kumar, आपके हिसाब से कौन सा भारत में सबसे ज्यादा पाया जाता है दोस्तों, जल्दी बताइए। एग्जैक्टली सही आंसर दोस्तों, और आपका आंसर है क्या? थोरियम। ठीक है, थोरियम बिल्कुल सही आंसर है। ये भारत में सबसे ज्यादा पाया जाता है दोस्तों, इसीलिए ये अच्छा कहां पाया जाता है? केरल में पाया जाता है। ठीक है, केरल के अलावा और दोस्तों कहां पाया जाता है? ये पाया जाता है बिहार की तरफ। ठीक है, इसके अलावा झारखंड की तरफ भी पाया जाता है, है ना। और भी, और बताइए आप, और इसके अलावा कहां पाया जाता है? झारखंड और बिहार, तीन जगह, मैंने तीन जगह ही पढ़ा था। आप सभी जो है वो जीके गुरुजी से पढ़ते हैं, आप, आपके ज्योग्राफी वाले टीचर से, तो उन्होंने बताया होगा आपको कि केरल, बिहार और झारखंड में थोरियम जो है वो अधिक मात्रा में पाया जाता है। बिल्कुल सही जवाब आपका, एकदम सही आंसर मेरे दोस्तों। अगला सवाल, विद्युत उत्पन्न करने के लिए इनमें से कौन से धातु का उपयोग किया जा सकता है? लोहा, यूरेनियम, तांबा और एल्यूमिनियम। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर जवाब दीजिए, जल्दी आंसर देकर बताएंगे आपके हिसाब से आंसर क्या होगा दोस्तों। विद्युत उत्पन्न करने के लिए हम कौन सी धातु का उपयोग कर सकते हैं, जल्दी बताइए। रिनी मिश्रा, हेलो, बिल्कुल सही जवाब, एकदम सही जवाब, यूरेनियम। अभी अभी आपने पढ़ा कि यूरेनियम 235 को यूज किया जाता है न्यूक्लियर पावर प्लांट में, और उससे क्या बनाई जाती है? इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट बनाया जाता है। दोस्तों छोटी सी अपील आपके लिए, प्लीज लाइक द सेशन. अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एटम बम का भाग नहीं है, या एटम का भाग नहीं है, सॉरी, तो कौन सा भाग नहीं है? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन या photon. Which of the following is part not a part of an atom? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर देकर बता दीजिए, जल्दी बताइए बच्चों। कोई बात नहीं रिनी मिश्रा, नेक्स्ट क्वेश्चन में ट्राई कीजिए।
बिल्कुल कोकिला जी राजस्थान लेवल के हैं, बिल्कुल लेवल के राजस्थान के। बिल्कुल मनोज जी राजस्थान लेवल के हैं। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? जल्दी आंसर दीजिए। बिल्कुल दोस्तों आपका जवाब यहां पर सही है और आंसर है फोटोन। फोटोन क्या होते हैं दोस्तों? ये होते हैं ऊर्जा के बंडल। ठीक है, तो packet of energy, packet of energy क्या कहलाते हैं दोस्तों? फोटोन कहलाते हैं। बिल्कुल सही जवाब आपके द्वारा। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। चलिए बताइए कि तारे अपनी ऊर्जा निम्न में से कहां से प्राप्त करते हैं? Which of the following star receive their energy? Nuclear fission यानी विखंडन अभिक्रिया से, न्यूक्लियर फ्यूजन कॉम्बिनेशन संयोजन से, रासायनिक क्रिया से या गुरुत्वाकर्षण के खिंचाव से। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? बिल्कुल लाइट के बंडल, बिल्कुल वशिष्ठ जी, लाइट के बंडल, ऊर्जा के बंडल, ठीक है, इनको फोटोन कहा जाता है। एकदम सही जवाब। बिल्कुल आरडीएक्स जी, दिल्ली पुलिस के लिए भी है ये। ये हमारा सेशन सभी एग्जाम्स के लिए होता है। जल्दी बताइए आपके हिसाब से क्या जवाब होगा, कहां से प्राप्त करते हैं दोस्तों, जल्दी बताइए। बिल्कुल दोस्तों सही जवाब आंसर होगा बी, नाभिकीय संयोजन के फलस्वरूप। जैसे अगर हम बात करें सूर्य के बारे में तो सूर्य के जो जलने का कारण है दोस्तों वो क्या है? वो है नाभिकीय संलयन, है ना। और नाभिकीय संलयन को हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल ntpc के लिए है अनु, आप बिल्कुल लगे रहिए यहां पे। चलिए अगला question, In which one of the following area did the Indira Gandhi Center for Atomic Research make significant process progress in year 2005? निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस एक में इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र ने वर्ष 2005 में महत्वपूर्ण प्रगति करी? ठीक है, तो आपके हिसाब से क्या होगा? बिल्कुल विजय जी, ये आपके बिल्कुल दोस्त ज्योति, यहां पर क्लास डेली होती है 9 बजे। धातु क्रम में रेडियो आइसोटोप के नए अनुप्रयोग से, फास्ट ब्रीडर परीक्षण रिएक्टर में यूरेनियम प्लूटोनियम मिश्रित कार्बाइड का ईंधन का पुनः संसाधन करके, गुरु जल के उत्पादन के लिए नई प्रौद्योगिकी या उच्च स्तरीय न्यूक्लियर अपशिष्ट प्रबंधन के लिए नई प्रौद्योगिकी। आपके हिसाब से इन सभी के अंदर कौन सा आंसर सही होगा? जल्दी बता दीजिए दोस्तों। गुड नाइट मनोज जी।
बिल्कुल दिनेश यादव जी स्टेनोग्राफर के लिए भी है। आरडीएक्स जी बिल्कुल यहां पर बिल्कुल क्लास है। अगर आप दिल्ली पुलिस की क्लास ढूंढ रहे हैं दोस्त तो wifistudy ssc चैनल पर हमारे एक टीचर है जिनका नाम है अजय कुमार मिठारवाल सर, वो दिल्ली पुलिस और ssc दोनों के लिए पढ़ाते हैं। उनकी क्लास चार बजे होती है, आप प्लीज वहां पर अटेंड कीजिएगा। हाँ डियर आरडीएक्स, यहां पर रोज मंडे से फ्राइडे तक आपकी क्लास नौ बजे लगेगी यहां पे। बिल्कुल जी, चलिए इसका आंसर मैं देता हूं। आंसर बिल्कुल आप लोगों ने जो आंसर दिया वो सही है और वो है बी। तो ये उपलब्धि सबसे महत्वपूर्ण थी। एग्जैक्टली दोस्तों आंसर होगा यहां पर बी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। बी आर आई टी जो कि भारत सरकार का एक है, निम्नलिखित में से किसके किस एक के साथ कार्यरत है? ठीक है, we are talking about B R I T. ठीक है, अगर हम बात करें बी आर आई टी के बारे में तो आपके हिसाब से किससे संबंध रखता है ये? ठीक है, information technology, rail wagon, isotopic technology या रोड ट्रांसपोर्ट। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। मुदित छाबड़ा जी, अगर आप क्लास अटेंड करना चाहते हैं तो आप मुझे Unacademy पर फॉलो कीजिए, वहां पर सुबह नौ बजे क्लास होती है। एग्जैक्टली जल्दी बताइए दोस्तों आपके हिसाब से जवाब क्या सही होना चाहिए। चलिए दोस्तों जल्दी जल्दी आप लाइक कर दीजिए सेशन को मेरे प्यारे दोस्तों, प्लीज लाइक द सेशन. बिल्कुल राजस्थान पुलिस के लिए है करण जी। चलिए इसका आंसर दोस्तों मैं दे देता हूं। आंसर होगा यहां पर सी। ठीक है, मैंने आपका आपको फुल फॉर्म इसीलिए नहीं बताया था क्योंकि फिर आंसर्स की चोरी हो जाती है ना। इसका नाम क्या है? Board of radiation and isotopes technology. ठीक है, ये हमारा बी आर आई टी का फुल नेम है। तो बिल्कुल बिल्कुल कान्हा जी जरूर हो जाएगी ऑफलाइन शो। ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो यहां पर आंसर है समस्थानिक प्रौद्योगिकी। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। मानव सदृश लघुत्तम कपि कौन सा है? Is the smallest human like type कौन सा मंकी है? चिंपैंजी है, गिबन है, गोरिल्ला है या और न्यूट्रॉन है? आपके हिसाब से जवाब क्या होना चाहिए? नरेश बैरवा जी, हमारी राजस्थान सरकार का मामला अभी अप एंड डाउन ही है, इसीलिए पूरी तरीके से मैं आपकी बात का यह जवाब मैं नहीं दे पाऊंगा। अभी इन्होंने कुछ एक नया मामला शुरू किया हो, कोई कुछ नहीं कह सकता इनको कि क्या करेंगे। वेरी गुड दिनेश जी, Very good. Hello Shubham ji. चलिए दोस्तों मैं देता हूं आंसर, और आंसर है गिबन। दोस्तों अगर हम बात करें गिबन के बारे में तो ये सबसे लघुत्तम कपि होगा। सर मेरे को बताओ कि रीजनिंग और मैथ की भी क्लास है क्या? बिल्कुल आरडीएक्स जी, आप wifistudy ssc चैनल पर जाइए, आपको वहां पर रीजनिंग और मैथ्स दोनों की क्लास दोस्त मिल जाएगी, ठीक है। हेलो दीपिका पटेल, संचिता, जवाब होगा यहां पर बी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे हम बढ़ते हैं। एक जीवधारी के रूप में पृथ्वी का वैज्ञानिक नेम क्या होगा? The scientific name of earth as the living organism, Sita, संग, ग्रीन प्लेनेट या हर्मिश। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? बिल्कुल सीताराम जी, हम न्यूमेरिकल भी देंगे, डोंट वरी डियर, कोई बात नहीं जितेंद्र, इट्स ओके। मनोज, मैं जयपुर से हूं, जयपुर राजस्थान। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। और हमारा जो प्लेनेट है वो क्या है? ग्रीन प्लेनेट, प्लेनेट है। बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, एकदम सही जवाब दिया। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसका सही सुमेल नहीं है? ठीक है, इन दोनों के बीच में कौन सा सही नहीं है? एग्जैक्टली सही जवाब आप सभी के द्वारा। परजीवी उपभोक्ता, स्वजीवी उत्पादक, मृतोपजीवी विबंधन या तृणभक्षी गौण उपभोक्ता। ठीक है, पैरासाइट कंज्यूमर, सेल्फ प्रोड्यूसिंग या सॉइल बाइंडिंग या टिटेनियम सेकेंडरी कंज्यूमर। आपके हिसाब से इसका जवाब क्या होना चाहिए? अच्छा नहीं, आप बूंदी से, बहुत बहुत स्वागत आपका। दोस्तों ये जो तृणभक्षी दे रखा है एक्चुअल में नरभक्षी है। वेरी गुड इवनिंग, बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, आंसर डी बिल्कुल सही होगा। ठीक है, एग्जैक्टली।
आ, सुरेंद्र जी, सी टेट के बारे में दोस्त मुझे नहीं पता, आप एक बार हमारी वाईफाई की जो बेसिकली मंडे टू फ्राइडे की जो लिस्ट आती है दोस्त, आप उसमें एक बार चेक कर लीजिएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक मछली है? Which of the following is a fish? समुद्री गाय, समुद्री कुकम्बर, समुद्री घोड़ा या समुद्री भाग। आपके हिसाब से इनमें से कौन सी मछली है? बिल्कुल शुभम, आरआरबी के लिए ही इंपॉर्टेंट है, एकदम बिल्कुल सही जवाब। बताइए जी आपके हिसाब से आंसर कौन सा सही होगा? बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, जवाब है समुद्री घोड़ा। क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं दोस्तों, बिल्कुल इसको कहते हैं दरियाई घोड़ा। एग्जैक्टली जवाब आपके द्वारा एकदम सही है। आ, दोस्त अभी मुझे इस बारे में नहीं पता, अभी इस मामला अटका रखा है, अब ये कब तक जाएगा दिल्ली पुलिस का ये भी नहीं कह सकते दोस्तों। ssc के ऊपर दबाव बना, आप लोगों का दबाव गया, चीजें और सही हुई, धीरे धीरे चीजें सही होंगी डेफिनेटली, ठीक है। चलिए अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है इनमें से, which is the largest mammal of earth, African elephant है, वेल मछली है, दरियाई घोड़ा हिप्पोपोटामस है या पोलर बियर। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा दोस्त? जॉर्जियन एस, आप अगर पीडीएफ जान, पीडीएफ लेना चाहते हैं तो दोस्त wifistudy का ऐप डाउनलोड करके वहां से आप पीडीएफ ले सकते हैं। बिल्कुल दोस्त एकदम सही जवाब, आंसर होगा वेल मछली, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी के द्वारा, वेल मछली बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आप बताइए कि इनमें से कौन आपको मछली नहीं लगता? शॉफिश, स्टारफिश, पाइप फिश या गिटार फिश?
क्या बात है, बहुत बढ़िया, पाली से लाइव आए आप, बहुत बहुत आपका स्वागत। एग्जैक्टली आपका सही जवाब है और ये है स्टार फिश। नहीं दोस्तों, स्टार फिश बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। स्टार फिश इकाइनोडर्मेटा सदस्य है और ये मछली में काउंटेबल नहीं होता दोस्तों। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। अगला क्वेश्चन, अगर आपसे कोई पूछा जाए कि इनमें से कौन सा एक मीन कहलाता है, cattle fish, crayfish, flying fish या सिल्वर फिश। लुतिया जी, आप अगर class first time joining class, thank you so much, आपका बहुत बहुत स्वागत यहां पर मेरे दोस्त। सभी को मैं आपको बता दूं कि रोज रात को 9 बजे हमारी ये क्लास चलती है, तो आप सभी का बहुत बहुत यहां पर स्वागत है। रविशंकर जी एकदम सही जवाब दिया आपके द्वारा और आंसर है यहां पर फ्लाइंग फिश, बिल्कुल सही जवाब। हेलो एजाज चौधरी, जवाब बिल्कुल आपका सही है, सी जवाब दिनेश जी बिल्कुल ठीक है। चलिए, शहतूत शॉल बनाई जाती है, शाहतूत शॉल किससे बनाई जाती है? चिंकारा के बाल से, हुगल के बालों से, चिरू के बालों से या मैरिनो के बालों से? आपके हिसाब से जो शाहतूत शॉल बनाई जाती है, जो बहुत फेमस शॉल है, वो किससे बनाई जाती है? जल्दी बताइए। जॉर्जिया, पता नहीं आज स्टूडेंट क्यों कम है दोस्त, आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, शायद दोस्तों को पता नहीं है। चलिए मैं बता देता हूं, आंसर होगा चिरू के बालों से, ठीक है। थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन था, कोई बात नहीं, ठीक है। नहीं बिल्कुल होती है जी, ऐसी बात नहीं है। जिनके क्वेश्चन मैं जवाब देख लेता हूं दोस्तों, मैं आंसर, ऐसी बात नहीं, मैं तारीफ सबकी करता हूं, ऐसी बात नहीं है दोस्त, आप सभी के आंसर बिल्कुल सही है। नरेंद्र कुमार जी, क्लास ज्यादा दिन नहीं है, मुश्किल से 6 से 7 दिन ही हुए हैं क्लास को चले हुए, बट अब क्लास रेगुलर रहेगी, ठीक है दोस्त। हेलो रितु जी, अगला पश्मीना से, thank you so much Fareen Khan. Whale निम्न वर्गों में से किस वर्ग का प्राणी है? Which of the following classes of animal is a whale? Mammal, fish, reptiles या एम्फीबियन? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा?
शुभम कुमार जी, आजकल ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एग्जाम में, इसीलिए इनको मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन कहा गया है। मैं जानबूझ के आपके लिए डिफिकल्ट क्वेश्चंस लेकर आता हूं ताकि आप इन सभी, बिल्कुल दिनेश जी आपने एकदम सही बोला, आप इनको रेगुलरली देख पाए। आपका बहुत बहुत स्वागत है रवि जी, आपका आज फर्स्ट दिन है। बिल्कुल बिल्कुल, आप बहुत खुश रहिए भीम जी, आपके लिए हमेशा दुआ रहेगी, सभी बच्चों के लिए दुआ रहेगी। एकदम सही जवाब दोस्त, आप सभी का जवाब सही है और जवाब है स्तनपायी, एक मैमल होता है। बिल्कुल सही जवाब दोस्तों। अगला सवाल, आपके हिसाब से इनमें से कौन सा स्तनपायी है? आपके सामने दे रखा है, जल्दी से आंसर दीजिए आप फटाफट। बिल्कुल दोस्त, एकदम सही जवाब, मैमल्स इज द सही आंसर, बिल्कुल सही आंसर है। इनमें से आपका कौन सा स्तनपायी है, जल्दी बताइए। रिधिमा मित्तल, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बिल्कुल मुदित जी, रीट में क्वेश्चंस आते हैं, ये इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मुदित जी आप बिहार से हैं, बहुत बहुत स्वागत आपका। हेलो शुभम, आप भी बिहार से हैं, बहुत बहुत स्वागत दोस्त आपका। बिल्कुल सही जवाब, आंसर होगा डी वेल। बिल्कुल दिखता हुआ सवाल है, बहुत बढ़िया। अगला, अगर आपसे पूछा जाए कि मछलियां सांस कैसे लेती है तो आपका जवाब क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल सही जवाब दोस्तों आप सभी के द्वारा। अगर आपसे पूछा जाए कि मछलियों में श्वसन कैसे होता है तो आपका जवाब क्या होगा? बिल्कुल लकी जी, दिल्ली पुलिस के लिए है, बिल्कुल है दोस्त मेरे। जल्दी से जल्दी दोस्तों सेशन को लाइक कर दीजिए, जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए दोस्तों। बिल्कुल राजस्थान पुलिस में आएगा मेरे दोस्त रवि प्रजापति जी। मुदित छाबड़ा जी, आप करौली डिस्ट्रिक्ट से हैं, चलिए बहुत बढ़िया। विक्की कुमार जी, बहुत बहुत स्वागत आपका, आप नए हैं। ललित यादव जी, रीट अभी अटकी हुई है पर जल्दी आएगी। ज्योतिषना पारस सर, आप बिहार से हैं, बहुत बहुत स्वागत आपका। बिल्कुल लकी जी, एकदम सही जवाब है यहां पर और आंसर्स है यहां पर गलफड़े द्वारा। यह क्वेश्चन थोड़ा जम हो गया है। <laughs> जितेंद्र कर में पाकिस्तान से, अच्छा साहब, गलफड़े बिल्कुल सही। अच्छा एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं छोटा सा, कॉकरोच कहां से सांस लेता है? कॉकरोच का श्वसन स्थल कौन सा है, जल्दी बताइए जरा। बिल्कुल सही जवाब है। अगर मैं आपसे छोटा सा क्वेश्चन पूछूं कि कॉकरोच कहां से सांस लेता है तो आप क्या जवाब देंगे दोस्त?
बिल्कुल एजाज जी जरूर एकदम। कहां से लेता है कॉकरोच? चलिए ऑप्शन दे देता हूं, त्वचा, फेफड़े, श्वास नली या गलफड़े, बताइए जरा। बिल्कुल लकी जी मिल जाएंगे क्वेश्चन पीडीएफ में, आपको wifistudy का ऐप डाउनलोड करना होगा दोस्त। नहीं दोस्तों, यहां पर जो जवाब होगा वो होगा श्वसन नली यानी ट्रैकिया। कॉकरोच जो होता है ना वो ट्रैकिया से सांस लेता है, इसलिए अगर कॉकरोच को आप पानी में डाल दें तो वो मर जाता है, ठीक है, क्योंकि उसकी सांस की नली के अंदर पानी भर जाता है। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल यहां पर जो जवाब होगा वो श्वास नली होगी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। बताइए कि निम्नलिखित में से कौन है वो जिसमें लिंग गुणसूत्र नहीं पाए जाते? Which of the following does not have a sex chromosome? चीता, बंदर, बटरफ्लाई या लिजर्ड? आप बताइए कहां से होगा, क्या होगा? <laughs> अरे नहीं, वो जितेंद्र कुमार है, हमारे बहुत पुराने स्टूडेंट है भाई। दोस्तों जल्दी से जल्दी आप सेशन को लाइक भी कर दीजिए साथ साथ में। जल्दी बताइए दोस्तों, आपके हिसाब से क्या होगा सही आंसर? आपके हिसाब से आंसर क्या सही होगा? नहीं नहीं नहीं, तितली नहीं, लिजर्ड, छिपकली। छिपकली में सेक्स क्रोमोसोम नहीं पाए जाते, है ना दोस्तों, याद रखना, इनमें सेक्स क्रोमोसोम नहीं पाए जाते हैं। आंसर होगा यहां पर दोस्तों डी। और पता है आपको ये क्वेश्चन किसमें आया था मेरे दोस्तों? ये क्वेश्चन आया था रीट में। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब यहां पर। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से इनमें से किसमें पित्ताशय नहीं पाया जाता? Which of the following does not contain gall bladder? Giraffe, camel, rat या फिश? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। किन में पित्ताशय नहीं होता? बिल्कुल रवि जी, बिल्कुल सही जवाब आपके द्वारा।
बिल्कुल सही जवाब है रवि जी, एकदम सही जवाब है आपका। और आंसर होगा चूहे। जो चूहा होता है ना दोस्तों, उनमें पित्ताशय नहीं होता। ठीक है, क्यों नहीं होता पता है आपको? चूहे का जो लीवर होता है ना, उसमें इतना कंसंट्रेट बाइल जूस निकलता है कि वो जब भी खाना खाता है तो वो बाइल जूस निकलना स्टार्ट कर देता है और उसको पित्ताशय रखने की जरूरत नहीं पड़ती। हम जितने भी है ना, हम सबको पित्ताशय रखना पड़ता है, क्योंकि पित्ताशय क्या काम करता है, पित्त रस को कंसंट्रेट करता है। लेकिन चूहे के अंदर जो पित्ताशय नहीं पाया जाता, उसमें बनने वाला बाइल जूस पित्त रस पहले से ही सांद्र प्रवृत्ति का यानी कंसंट्रेट होता है। तो आप याद रखना, आंसर होगा चूहा। बिल्कुल सही जवाब। अगला, यांत्रिक ऊर्जा की एसआई यूनिट क्या है? Watt, joule, newton per second या जूल पर सेकंड? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। बिल्कुल जॉर्जिया जी, एनडीए की प्रिपरेशन भी होती है। दिनेश यादव जी, बिल्कुल मैंने आपका नाम ले लिया है दोस्त, जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, ऊर्जा की यूनिट जूल होगी। एकदम सही जवाब, जूल बिल्कुल सही आंसर है, ऑब्वियस है। चलिए अगला क्वेश्चन, जूल ऊर्जा से उसी तरह से संबंधित है जैसा कि पास्कल संबंधित है किससे? दाब से, मात्रा से, घनत्व से, शुद्धता से या किसी से नहीं। Joule is related to energy in the same way as the pascal is related to pressure, quantity, density, purity या नन ऑफ द अबव. आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी बताइए दोस्तों। बिल्कुल सुमन जी, मैंने आपका नाम ले लिया है।
जल्दी से जल्दी सेशन को लाइक कर दीजिए मेरे दोस्तों। एकदम सही जवाब, एकदम सही जवाब, आंसर होगा प्रेशर। ठीक है, तो बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, प्रेशर बिल्कुल सही आंसर है। तो जिस तरीके से जूल ऊर्जा से जुड़ा हुआ है उसी तरीके से पास्कल दबाव से जुड़ा हुआ है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रकाश की गति इनमें से क्या होती है, जल्दी बताइए। इग्नाइट फ्यूचर, बिल्कुल आपका नाम ले लिया है, एकदम सही जवाब, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, बिल्कुल एमपी कांस्टेबल के लिए है ये दोस्त। चलिए बिल्कुल सही जवाब। अगला क्वेश्चन सुनिए ध्यान से। अगर हम चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को पृथ्वी पर लाएं तो क्या होगा? इसका भार और द्रव्यमान दोनों बदल जाएंगे, सिर्फ द्रव्यमान बदलेगा, भार और द्रव्यमान दोनों ही अपरिवर्तित रहेंगे, या भार बदल जाएगा लेकिन द्रव्यमान नहीं बदलेगा। इंग्लिश में हम पढ़ते हैं इसको, a rock is brought from the surface of the moon to the earth, then both its weight and mass will change, it mass will change, both weight and mass will remaining unchanged, and its weight will change but not mass. आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? हाँ जी बिल्कुल आरडीएक्स जी सही जवाब, एकदम सही जवाब दोस्तों, और जवाब होगा डी, इसका भार बदल जाएगा लेकिन द्रव्यमान नहीं बदलेगा। दोस्तों हमेशा आप याद रखना कि W बराबर होता है m इंटू जी, ठीक है, तो कभी भी याद रखना G क्या होता है, G होती है ग्रेविटी, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें ग्रेविटी अर्थ पर तो होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और अगर हम बात करें मून में तो होती है 9.8 बाई सिक्स मीटर पर सेकंड स्क्वायर। दोस्तों हमेशा याद रखना कि भार बदलता है लेकिन द्रव्यमान कभी नहीं बदलता, ठीक है, तो आप इसका हमेशा याद रखना, आंसर होगा डी। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? नॉटिकल मील का यूज किया जाता है नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई के लिए, नॉट होता है जहाज के चाल की माप, ऑंगस्ट्रॉन्ग होता है प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की इकाई, या प्रकाश वर्ष होता है समय मापन की इकाई। तो आपके हिसाब से कौन सा आंसर सही होगा? Gravitational due to gravity. Very good Riddhima. Which of following is not correctly matched? Nautical mile, the unit of distance used in navigation. Knot ship measurement of speed, angstrom unit of wavelength and light year unit of time measurement. बताइए आपके हिसाब से कौन सा गलत है? इग्नाइट फ्यूचर देखिए एक बार। वेरी गुड नरेंद्र। जॉर्जियन बहुत बढ़िया यार, वेरी वेल डन। बिल्कुल group d के लिए है अजीम शेख। आप सभी बिल्कुल अपनी घड़ी में टाइम जो है वो मिला लीजिए और 9 बजे हम आपको मंडे से फ्राइडे तक यहीं मिलेंगे दोस्तों। चलिए मैं बता देता हूं, आंसर होगा यहां पर डी। तो प्रकाश वर्ष क्या करती है? खगोलीय दूरी नापने की इकाई होती है। क्या होती है बच्चों? खगोलीय दूरी नापने की इकाई। ठीक है मेरे दोस्तों। अच्छा मैं आपको कभी बोल देता हूं कि हाँ बच्चों क्या है क्या है, तो आप बुरा तो नहीं मानते ना? प्लीज बुरा मत मानना। ये मेरे आ, कई बार मुंह से आप बोलोगे अरे यार हम तो बड़े हैं सर से, सर बच्चे कैसे बोल रहे हैं, तो please don't mind about that ना, प्लीज माइंड मत करना दोस्तों। अगला, तेल का एक बैरल लगभग कितना होता है? बैरल जो होता है बेसिकली वो कितने लगभग कितना होता है? 159 लीटर होता है, 131 होता है, 179 होता है या 201 होता है? ये बैरल है ना दोस्तों, याद रखना, ये बैरन नहीं है, ये बैरल है। बताइए। Very good Riddhima, thank you so much Devika. बिल्कुल सही जवाब, आंसर होगा 159 लीटर। बिल्कुल दोस्तों यहां आप सभी ने आंसर बिल्कुल सही दिया है, 159। Thank you so much Sitaram ji. चलिए जी आगे बढ़ते हैं। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक क्या होगा दोस्तों? न्यूटन होगा, जूल होगा, वॉट होगा या डाइन होगा? जल्दी बताइए दोस्तों, कार्य का मात्रक क्या होगा? अंकुश, बिल्कुल आपका नाम ले लिया मैंने। <laughs> अरे यार ऐसा कुछ नहीं है दोस्त।
Thank you so much Kuldeep ji, बिल्कुल सही जवाब, आंसर होगा जूल। निकालेंगे कैसे? W बराबर F डॉट S, ठीक है, या आप लिखेंगे इसको, कार्य क्या होता है? कार्य होता है बल गुणा विस्थापन, ठीक है दोस्तों, यही होता है ना। F बल को किससे नापते हैं? न्यूटन से, और ये क्या होता है? मीटर। और दोस्तों न्यूटन मीटर क्या कहलाती है? जूल कहलाती है, ठीक है, तो याद रखना। बिल्कुल दीपिका जी, गणपत जी, बिल्कुल आपका नाम ले लिया है, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। तो बल गुणा विस्थापन न्यूटन मीटर, ठीक है, हाँ। और दोस्तों अगर आप चाहें तो इसकी डायमेंशंस भी निकाल सकते हैं। आपको पता है किसी को डायमेंशंस या विमा क्या होती है? जूल या कार्य की विमा क्या होती है दोस्तों? अगर किसी को पता है तो प्लीज मुझे कमेंट में बताना है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। रिएक्टर पैमाना मापने का प्रयोग किसके लिए होता है? प्रकाश की तीव्रता से, ध्वनि की गति से, भूकंपी लहरों का आयाम है या ध्वनि की तीव्रता है? आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब है और आंसर है भूकंपी लहरों का आयाम, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब, भूकंपी लहरों का आयाम, एग्जैक्टली एकदम सही आंसर है, एकदम सही आंसर दोस्तों। अगला क्वेश्चन, डेसिबल इकाई का प्रयोग किसके मापन में होता है? उष्मा की तीव्रता, प्रकाश का वेग, ध्वनि की तीव्रता या रेडियोधर्मी आवृत्ति? आ, दोस्तों छोटी सी appeal, thank you so much Jitendra, छोटी सी अपील आप सभी के लिए कि प्लीज आप सेशन को लाइक कर देना, ठीक है। एकदम सही जवाब है, ध्वनि की तीव्रता को नापने के लिए डेसिबल का उपयोग किया जाता है, एकदम सही जवाब। तो चलिए आज हम इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं दोस्तों। आपके सामने मेरे टाइमिंग्स हैं, आप इन टाइमिंग्स को स्क्रीनशॉट लेकर आप रख लेना, आप इसको देख लेना, ठीक है दोस्तों। तो।
आज का सेशन हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। प्लीज जाते जाते सेशन को जरूर लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर चैनल नहीं देखा है तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू सो मच। अगर आप में से कोई मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पर जुड़ना चाहता है तो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक के जरिए आप फॉलो कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, बशर्ते आपको Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, thank you so much, good night.